Welcome to our channel Law Kaksha Sweet. आज की वीडियो में हम इंट्रोडक्शन स्टार्ट करने जा रहे हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का। तो सबसे पहले टॉपिक को समझाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ प्रॉपर्टी क्या है। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट से पहले हम समझेंगे property, then intellectual property, then intellectual property right. तो सबसे पहले प्रॉपर्टी क्या होती है? Property includes a wide range of assets. Some are tangible such as land, vehicle, and intangible assets as intellectual property, copyright and goodwill of a business etcetera. अगर हम बात करते हैं प्रॉपर्टी के बारे में तो प्रॉपर्टी में काफ़ी सारी रेंज ऑफ एसेट्स है, मतलब वाइड रेंज ऑफ एसेट्स, मतलब काफ़ी तरीके की एसेट्स क्या कहलाती हैं, प्रॉपर्टी कहलाती हैं। कौन कौन सी? Tangible assets and intangible assets. Tangible assets कौन सी होती हैं? देखिए, ऐसी एसेट्स, ऐसी एसेट्स जिसे आप क्या कर सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, क्लियर, जो क्या है, जिनका फिजिकल नेचर है, जिन्हें आप महसूस कर सकते हैं अपने सेंसेस से, जैसे आपकी लैंड हो गई, व्हीकल हो गई, क्लियर। और कुछ हमारी ऐसी एसेट्स होती हैं जिन्हें हम सेंसेस से महसूस नहीं कर सकते, टच नहीं कर सकते, फील नहीं कर सकते, जैसे goodwill, intellectual property, copyright, like that, clear. अगर हम बात करते हैं प्रॉपर्टी के बारे में तो प्रॉपर्टी क्या है? It's a bundle of rights and relationship which give rise to entitlements and ownership. Properties क्या है? Bundle of rights and relationship जो किसके बारे में बताती है, किस चीज़ को रेज करती है, ऑनरशिप को, एंटाइटलमेंट्स को। अगर किसी पर्सन के पास कोई प्रॉपर्टी है, इन द लेमन लैंग्वेज हम समझने की बात करते हैं, प्रॉपर्टी में सबसे पहले आप ये देख लीजिए टेंजिबल एसेट्स है कोई हमारी। टेंजिबल एसेट्स कौन से है सर? जिससे हम फील कर सकते हैं, टच कर सकते हैं, ऐसे एसेट्स, क्लियर। तो लैंड, अब लैंड अगर हमारी एसेट्स है और उसके हम क्या है, ऑनर, यानी कि ऑनरशिप किस पे है, हमारे पास है उस एसेट्स की, तो हमारे पे क्या-क्या राइट्स होंगे, यानी कि जो हमारी डेफिनेशन में लिखा था प्रॉपर्टी क्या है, it's a bundle of rights, तो यानी कि उस प्रॉपर्टी से रिलेटेड हमारे पास क्या-क्या राइट्स होंगे, right to sue, right to transfer, right to earn income, right to destroy etcetera. यानी कि सिंपल सी बात, हम किसी पे केस कर सकते हैं। अगर सपोज ए पर्सन है, उसका कोई लैंड है, क्लियर, अब बी पर्सन ने उस पर क्या कर लिया, मॉर्टगेज कर लिया, क्लियर, तो आप क्या कर सकते हैं, ए पर्सन क्या कर सकते हैं, स्यू कर सकते हैं, क्लियर। और ये जो मॉर्टगेज था वो क्या था, इलीगल मॉर्टगेज था। ट्रांसफर, आपकी प्रॉपर्टी है, लैंड है, वो आप किससे दे सकते हो, सी को सेल कर सकते हो, ट्रांसफर का राइट है आपके पास। अर्न इनकम, इस पे आप क्या कर सकते हो, सिंपल सी बात, इसे रेंट पे दे सकते हो।
और इससे जो इनकम आएगी उस पर किसका राइट है? आपका राइट है। क्लियर? राइट टू डिस्ट्रॉय, आपकी कोई कार है, क्लियर, तो आप उसे क्या कर सकते हो? डिस्ट्रॉय कर सकते हो। कोई भी गैजेट है आपका, उसे क्या कर सकते हो? डिस्ट्रॉय कर सकते हो। तो यानी कि प्रॉपर्टी से रिलेटेड हमारे क्या क्या राइट्स हैं? Right to sue, right to transfer, right to income, right to destroy etcetera. Clear? Come to the next slide, intellectual property. अब सभी ने क्या देख लिया? प्रॉपर्टी की डेफिनेशन देख ली। अब बात करते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के बारे में। Intellectual property refers to the creations of the mind. अगर हम वन वर्ड में डेफिनेशन की बात करते हैं कि what do you mean by the intellectual property, तो क्रिएशन ऑफ द माइंड, यानी कि माइंड की क्रिएशंस को हम क्या कहते हैं? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कहते हैं। Such as invention, literary and artistic work, designs, symbols, name and images used in commerce. Commerce में यूज होने वाली images, name, symbols, designs, inventions, literary and artistic work सभी क्या है? हमारे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। यानी कि जो भी चीज़ हमारे माइंड से क्रिएट हुई है, जैसे फॉर एन एग्जांपल एक कार है, अब ये मैंने कार क्या करी है? इन्वेंट करी है। अब ये किससे चलती है? ये मिनरल वाटर से चलती है। क्लियर? तो यहाँ पे आपने देखा ये मेरी क्या इन्वेंशन है। आपने कोई भी क्या करा, कोई भी डिजाइन, कोई भी सिंबल, कोई भी नेम, कोई भी इमेज यूज करी है कॉमर्स में, और वो किसकी क्रिएशन है? माइंड की क्रिएशन है। क्लियर? तो वो क्या है? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। Intellectual property is an umbrella, the term for a set of intangible assets और assets that are not physical in nature. यानी कि सेट ऑफ क्या? इंटेंजिबल एसेट्स। इंटेंजिबल एसेट्स कौन से एसेट्स होती हैं? जिन्हें हम टच नहीं कर सकते, क्लियर, जिन्हें हम अपने सेंसेस से फील नहीं कर सकते, जैसे गुडविल। क्लियर? तो हमारा सेट ऑफ इंटेंजिबल एसेट्स और वो एसेट्स जिन्हें हम क्या नहीं कर सकते, जो एसेट्स क्या नहीं है, फिजिकल नेचर की नहीं है, that are not physical in nature, तो वो क्या इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है। और उन सब के सेट को हमने क्या कहा? अम्ब्रेला कहा। तभी हमने इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को क्या टर्म दिए? अम्ब्रेला टर्म दिए। क्लियर? Intellectual property is protected in law by, for example, patent, copyright, trademark, etcetera. Intellectual जो प्रॉपर्टी है, यानी कि creation of mind such as invention, literary and artistic work, design, symbols, name and images used in a commerce, उसे हमने किससे प्रोटेक्ट करा है? लॉ से प्रोटेक्ट करा है। Example patent, copyrights, trademarks etcetera. जैसे अब हमारा कंटेंट है, हमारा कंटेंट क्या है? रजिस्टर्ड है। अगर जैसे हम आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है कंटेंट कोई अदर यूट्यूबर यूज करता है तो उस पर क्या चल सकता है? हम उस पर स्यू कर सकते हैं, क्योंकि जो हमारा सारा कंटेंट है जो हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं वो क्या है? रजिस्टर्ड है। तो हमने क्या कर रखा है? पेटेंट एंड कॉपीराइट्स ले रखे हैं, ट्रेडमार्क्स। तो ये सारी चीज़ें क्या होती है? पेटेंट्स, कॉपीराइट्स, ट्रेडमार्क्स, ये सब क्या है जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को क्या करते हैं? प्रोटेक्ट करते हैं। Clear? Come to the next slide.
The importance of intellectual property was first recognized in Paris Convention. अगर हम बात करते हैं जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की प्रोटेक्शन के लिए इंपॉर्टेंस है, वो फर्स्ट टाइम रिकॉग्नाइज किस कन्वेंशन में करी गई थी? पेरिस कन्वेंशन में करी गई थी। क्लियर? 1883 में। अब पेरिस कन्वेंशन, बर्ने कन्वेंशन ये आगे की वीडियोस में सेपरेट सेपरेट डिस्कस करेंगे, बट यहाँ हल्का सा आप क्या ले लीजिए, सिर्फ नाम को याद रख लीजिए कि जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी थी उसकी इंपॉर्टेंस फर्स्ट टाइम रिकॉग्नाइज किस कन्वेंशन में करी गई थी। फर्स्ट कन्वेंशन हम कौन सा डिस्कस करेंगे? Paris Convention and the Berne Convention for the protection of literary and artistic work. और आर्टिस्टिक वर्क और लिटरेरी वर्क को प्रोटेक्शन किस कन्वेंशन ने दी थी? बर्ने कन्वेंशन ने दी थी। किस ईयर में दी थी? 1886 में दी थी। और जो ये दोनों ही ट्रीटीज है, दोनों ही कन्वेंशन है, यानी कि Paris Convention and Berne Convention, both treaties are administered by WIPO, World Intellectual Property Organization Convention, यानी कि Paris Convention, Berne Convention administer कौन करती है? वीपो करते हैं, by WIPO. Why promote and protect intellectual property? सबसे पहली बात, वाई हम क्यों प्रमोट करते हैं और क्यों प्रोटेक्ट करते हैं किसे? इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को। Intellectual property protection encourage publication, distribution and disclosure of the creation to the public rather than keeping is a secret. अगर हम बात करते हैं, मैंने कोई कार इन्वेंट करी, ठीक है, अब वो किससे चलती है? मिनरल वाटर से चलती है। अगर उसको जो यानी कि जो मैंने क्रिएशन करी है, जो भी मैंने माइंड से क्रिएशन करी है, न्यू फॉर्मूला लगाया, कोई भी टेक्निक यूज़ करी है, कोई भी मेथड यूज़ करा है, जिससे क्या कर सकता हूँ मैं, कार को किससे चला सकता हूँ? पानी से चला सकता हूँ। क्लियर? अब अगर ये जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, जो मेरा एक मेथड होगा, उसे प्रोटेक्ट ही नहीं करा जाएगा लॉ में, तो मैं उसे क्या करूँगा? सीक्रेट रखूँगा। क्यों? क्योंकि दूसरा क्या कर सकता है, दूसरा पर्सन भी सेम कार कहते कि ये मेरी है, ये तो मैंने बनाई थी, क्लियर, ये तो पानी से चलने वाली कार मैंने बनाई है, जैसे ए ने बनाई है, ए की इन्वेंशन है, बी कह दे मेरी इन्वेंशन है, या बी कॉपी कर दे सेम, और ए से पहले क्या कर दे, उस कार को लॉन्च कर दे मार्केट में। तो यहाँ पे अगर हमारी प्रोटेक्शन नहीं मिलेगी तो हम क्या नहीं करेंगे, जो हमारी क्रिएशन है उसे क्या नहीं करेंगे, डिस्क्लोज नहीं करेंगे, यानी मेथड्स और इन सब चीज़ों को नहीं बताएंगे। वो जो क्रिएशन होगी, यानी कि मेथड्स तो हम अब भी नहीं बता रहे कि किस तरीके से हमारी कार बनी है, बट हम कार को लॉन्च ही नहीं करेंगे, क्लियर, जब उस पर क्या नहीं होगी, प्रोटेक्शन नहीं होगी। तो यहाँ से हमें क्या समझ आता है कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी प्रोटेक्शन किस चीज़ को एनकरेज करती है, पब्लिकेशन को एनकरेज करती है, डिस्ट्रीब्यूशन को एनकरेज करती है, डिस्क्लोजर ऑफ क्रिएशन को क्या करती है, एनकरेज करती है, रेदर देन कि लोग अपनी क्रिएशंस को क्या रखें, सीक्रेट रखें। Clear? Come to the next slide.
Promotion and protection of intellectual property promote economic development, generates job and industries, improves the quality of life. अगर हम बात करते हैं कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को अगर हम क्या करते हैं, प्रमोट करते हैं या प्रोटेक्शन देते हैं, तो उससे क्या होगा, जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी होगा। कैसे इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा? अब कोई एक रेसिपी है, कोई भी मेथड है, ये मैंने फैक्ट्री है और मैं कुछ भी क्या कर रहा हूँ, प्रोडक्ट बना रहा हूँ। अब मेरे पे न्यू टेक्निक है, मेरी कुछ नई इन्वेंशन है इस प्रोडक्ट को बनाने की, क्लियर, और वो बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट क्या हो गया मार्केट में ट्रेंड में आ गया, क्लियर। तो अब जब मैंने मेरे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, जो मेरी तरीके की न्यू इन्वेंशन थी, मेरी क्रिएशन ऑफ माइंड थी, उसे क्या कर रहा है, प्रोटेक्ट करा जा रहा है लॉ में, तो मैं उस प्रोडक्ट को मार्केट में ईजिली क्या करूँगा, सेल करूँगा। क्यों? क्योंकि मुझे डर नहीं होगा, क्लियर, क्योंकि उसके जो राइट्स है वो किसके पास होंगे, मेरे पास होंगे उस प्रोडक्ट के राइट्स, क्लियर। तो यानी कि क्रिएशन ऑफ माइंड को rather than keeping in secret मैं क्या करूँगा, जनरली पब्लिक में अपनी क्रिएशन को डिस्क्लोज करूँगा। अब जब डिस्क्लोज करूँगा तो फैक्ट्री लगा दीजिए सपोज, तो फैक्ट्री में क्या होगी, जॉब अपॉर्चुनिटी भी जनरेट होगी, क्लियर। अब जब इन्वेंशंस करेंगे सब, जैसे ये सबके लिए ओपन मार्केट है, सब पर्सन क्या कर सकते हैं, इन्वेंशन कर सकते हैं। जब सब पर्सन इन्वेंशन करेंगे और वो इन्वेंशन क्या होगी, लॉ में प्रोटेक्टेड होगी, यानी कि जो हमारी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी होगी वो प्रोटेक्टेड होगी, तो सब पर्सन को क्या मिलेगा, जॉब अपॉर्चुनिटी मिलेगी, इंडस्ट्रीज लगेंगी, और क्या होगा, इकोनॉमिक डेवलपमेंट होगा, improve the quality of life. अब इसे एग्जांपल से कनेक्ट करिए कि कोई भी पर्सन कोई भी इन्वेंशन करता है, जैसे उसका प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा मार्केट में ट्रेंड आता है, वो इंडस्ट्री लगाएगा तो वहाँ से क्या हो रहा है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट भी हो रहा है, जॉब्स भी जनरेट हो रही हैं, इंडस्ट्रीज का सेटअप हो रहा है, क्वालिटी ऑफ लाइफ भी इंप्रूव हो रही है, clear. It provide recognition to the concern person. अब अगर हम बात करते हैं कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की, अगर हम बात करते हैं इसके प्रोटेक्शन से क्या फ़ायदा हो रहा है, ये रिकग्निशन प्रोवाइड कर रही है किस पर्सन को, कंसर्न पर्सन को, यानी कि ए पर्सन ने इन्वेंशन करी है तो उसको क्या मिल रहा है, रिकग्निशन मिल रहा है, clear. It create competition among the researchers and institutions for the quality of research. अब एक पर्सन ए ने क्या करी, इन्वेंशन करी, क्लियर, और उसकी जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है उसे क्या कर रही है, लॉ प्रोटेक्ट कर रही है। अब जो दूसरा पर्सन है उसके बीच में भी तो कंपटीशन हो गया, वो भी करेगा कुछ नया इन्वेंशन, सी भी नई इन्वेंशन करेगा, तो कंपटीशन क्रिएट हो रहा है किसके बीच में, रिसर्चर्स के बीच में, क्लियर, एंड इंस्टीट्यूशंस के बीच में। It motivate individuals creativity and thus also contribute to economic growth. अब ये इंडिविजुअल्स की क्रिएटिविटी को भी क्या करते हैं, मोटिवेट करते हैं। अगर हमारे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को प्रमोट करा जाए, प्रोटेक्ट करा जाए, तो इससे इंडिविजुअल्स भी क्या करेंगे, बहुत ज़्यादा क्रिएटिव नेचर के हो जाएंगे, वो बहुत ज़्यादा क्रिएटिविटी करेंगे। तो यहाँ से हमें क्या समझ आता है, अगर आप इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करते हैं तो ये चीज़ किसे मोटिवेट करती है, इंडिविजुअल्स को क्रिएटिविटी की तरफ मोटिवेट करती है, clear. Come to the next slide. अब बात करते हैं इंपॉर्टेंस की। अब इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को अगर प्रोटेक्ट करते हैं तो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को प्रोटेक्शन की क्या इंपॉर्टेंस है, intellectual property rights की क्या इंपॉर्टेंस है।
Improving the performance of the institutions, institutions की परफॉर्मेंस को क्या करती है, इंप्रूव करते हैं ये सब चीज़ें। Clear? Provide recognition and benefits for the creative effort. अब एक सपोज एक पर्सन है, उसने इन्वेंशन करी है, यानी कि उसकी क्रिएटिविटी है, तो उसके क्रिएटिव एफर्ट को क्या करते हैं, बेनिफिट्स मिलता है उसका एक हो, और उस पर्सन को क्या मिलती है, रिकग्निशन मिलती है। क्लियर? जनरेट कंपटीशन, इसकी वजह से क्या होता है, रिसर्चर्स के बीच में कंपटीशन क्या होता है, क्रिएट होता है। Clear? Generate competitions among researchers and institutions. Encourage more people in the field of innovation and creation. ये चीज क्या करती है, पीपल को एनकरेज करती है किस फील्ड में, इनोवेशन के फील्ड में, क्रिएशन के फील्ड में। Clear? Bring efficiency, sorry, bring efficiency in the field of technology. ये टेक्नोलॉजी के फील्ड में क्या लाती है, एफिशिएंसी लाती है। क्लियर? होपफुली आप सभी को इंट्रोडक्शन वीडियो अच्छी लगी हो। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे types of intellectual property right. Thank you so much for watching this video. Have a nice day all of you.